चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर हम आठ करेंगे अब। <clears throat> इसमें देख लीजिए गिवन क्या है, क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है, एक मिनट। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है sine A plus cosec A का whole square plus cos A plus sec A का होल स्क्वायर क्या आता है। यहाँ पे आप गौर करना, इक्वल पे जो सॉल्व करना है seven plus tan square A cot square A. ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको आइडेंटिटी जरूर याद होनी चाहिए, सेकंड आइडेंटिटी और एक आइडेंटिटी रहेगी आपकी सेकंड के बाद थर्ड आइडेंटिटी, दोनों का यूज होगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा देंगे जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एल एच एस आप ले लीजिए, एल एच एस लेने के बाद ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाना। तो देखिए मैंने लिखा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर हुआ sine square plus two A B हो गया, टू ए बी में two sine A cos A के और प्लस बी स्क्वायर हुआ। फिर अगेन यहाँ पे भी जो है उसके लिए भी ए स्क्वायर यानी cos square two sec A cos A और सेक स्क्वायर, ये ठीक है। देन इसके बाद एक फार्मूला याद रखना है आपको कि कॉस ए और सेक ए, कॉस ए और सेक ए का इंटू वन होता है, ऐसे ही साइन ए और कॉस ए का इंटू वन होता है। ये क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं, इनका जब आपस में इंटू होते हैं तो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है, ठीक है। ऐसे ही कॉस और साइन सेक आपस में इंटू होंगे तो इनकी वैल्यू क्या होगी, वन होगी। और वैल्यू होती है जैसे टेन और कॉट का आपस में इंटू होगा तो इनकी वैल्यू क्या होगी, वन ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जितने मैंने अभी फार्मूले की चर्चा कर रहा हूँ वो याद रखना, ठीक ना। चलिए तो देखिए मैंने लिखा साइन स्क्वायर ए, यहाँ टू इंटू वन लिखने का रीजन क्या है समझ गए, क्योंकि साइन और कॉसेक के इंटू आपस में क्या होगा, वन, तो टू इंटू वन। फिर से कॉसेक स्क्वायर ए लिख लीजिए, कॉस स्क्वायर ए भी लिख लीजिए क्योंकि इसमें कोई चेंजेस नहीं होने हैं। आगे की वैल्यू जो है सेक ए और कॉस ए, इनका वैल्यू जो होगी वन होगी, तो टू इंटू वन और plus sec square A, last में जो भी बचा उसको लिखना पड़ेगा आपको। देन इसके बाद आप देखेंगे तो साइन स्क्वायर ए बच गया, टू वन जा टू हो गया, कॉस स्क्वायर लिख दिया गया, कॉस लिख दिया गया, टू वन जा टू हो गया, बाकी चीज़ें। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, साइन यहाँ पे देखिए अच्छे से साइन स्क्वायर ए लिखा है और कॉस स्क्वायर ए, इनको साथ में कर लेंगे। और क्यों कर लेंगे, क्योंकि इनकी वैल्यू क्या होती है, वन, आइडेंटिटी नंबर फर्स्ट। और रही बात कॉसेक स्क्वायर ए, तो ये आइडेंटिटी नंबर क्या है, थर्ड है, इसको हम देखेंगे बाद में और इसको भी देखेंगे सेकंड। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में देख लीजिए, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे Sine square A cos square A साथ में दो और दो जुड़ गया तो चार हो गया, ठीक है। Cosec square A sec square A साथ में लिख दिया गया। उसके बाद आप क्या करने वाले हैं, चार हो गया, इसकी वैल्यू क्या होती है वन, आइडेंटिटी नंबर फर्स्ट, तो चार एक हो गया वन प्लस फोर। यहाँ पे one plus cot square A, इसका रीजन लिखने का क्या है, क्योंकि कॉसेक स्क्वायर ए बराबर क्या होता है one plus cot square A. Again आप देखेंगे तो यहाँ लिखा one plus tan square A, reason क्या है, क्योंकि ये सेकंड आइडेंटिटी होती है, इसकी वैल्यू क्या होती है सेक स्क्वायर ए। आप यहाँ पे देखिए तो आप देखेंगे one plus tan square A is equal sec square A और one plus cot square A is equal cosec. तो जहाँ पे लिखा होगा सेक स्क्वायर, ध्यान से आप देख लो, जहाँ पे लिखा होगा सेक स्क्वायर वहाँ पे मेंशन ये करना है, और जहाँ पे लिखा होगा वन प्लस कॉट स्क्वायर तो वहाँ पे मेंशन नहीं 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 ऐसा नहीं है। जहाँ पे लिखा होगा क्या, जहाँ पे लिखा है कॉसेक स्क्वायर, ये देखिए कॉसेक स्क्वायर है, तो उसकी जगह मैंने क्या रख दिया है one plus tan square cot square. Then <clears throat> ये तो हुए आइडेंटिटी हो गई। अब आप देखिए चार एक पाँच एक छः और छः एक हो गया सात, तो यहाँ पे मैंने इसको अभी ऐड नहीं किया, बस इतनी ऐड किया तो सिक्स हो गया, प्लस ये वाला वन हो गया, कॉट स्क्वायर है टेन स्क्वायर है, तो ये हो गया seven cot square है टेन स्क्वायर है। आंसर में पहले टेन मांगा था तो पहले लिख दिया सेन seven plus ten plus cot square है, और इस प्रकार से क्वेश्चन हो गया सॉल्व। एल एच एस हुआ सॉल्व, R H R H S जो है तो वो तो ऑलरेडी यही फाइंड करने को बोल ही रहा था, तो आप लिख सकते हैं कि दिखा भी सकते हैं कि ये आ गया है, ठीक है, जो हमने यहाँ पे दिखाया हुआ है। अब देख लीजिए आर एच एस भी हो गया है और H L H S R H S prove हो गया, क्योंकि आर एच एस में तो गिवन नहीं था पहले से। इस प्रकार ये क्वेश्चन हुआ सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करें, करेंगे। Till thanks for watching.